नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर मैं आपका स्वागत करता हूं Fantasy Winning 11 YouTube channel पर। और हमेशा की तरह आशा यही है कि आपके चेहरे पर मुस्कान होगी। आज हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं AUSTRIA में खेले जाने वाली ecs t10 tournament के मुकाबले नंबर 9 और 10 के बारे में, जो खेला जाना है PKC और VCC दोनों ही टीमों के बीच में। सबसे पहले दोस्तों, यदि अभी तक आपने हमारा TELEGRAM CHANNEL ज्वाइन नहीं किया है तो TELEGRAM CHANNEL को आप ज़रूर ज्वाइन कर लीजिएगा। फाइनल अपडेट हम यहीं पर आपके लिए प्रोवाइड कराते हैं। और यदि अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को भी सब्सक्राइब जरूर करें और बेल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल भी ना भूलें। वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा, ये वीडियो आपको काफ़ी ज़्यादा मदद देने वाली है। तो शुरुआत करने वाले हैं अपन वेन्यू से। सीवर्न क्रिकेट ग्राउंड AUSTRIA में ये मुकाबला खेला जाएगा। दोस्तों, पूरा ही टूर्नामेंट इसी ग्राउंड पर खेला जाना है। और यदि पिच की बात करें तो एकदम बैलेंसिंग पिच ये रहने वाली है, क्योंकि एक आर्टिफिशियल विकेट के ऊपर ये टूर्नामेंट कराया जाता है। दोस्तों, ये आर्टिफिशियल विकेट मैट का बना होता है, यानी ना तो दोस्तों पहली इनिंग और ना दूसरी इनिंग में किसी प्रकार का कोई परिवर्तन इस विकेट पर नहीं देखा जाता है। और एवरेज स्कोर की बात करें तो 90 से लेकर 120 के बीच में हमें एवरेज स्कोर दोस्तों देखने वाला है। वहीं अगर टोटल मैचों की बात करें जो इस टूर्नामेंट में खेले गए हैं तो पहले बल्लेबाजी करने वाली टीम ने 4 विकेट और बाद में बल्लेबाजी करने वाली टीम ने 4 विकेट जीते हैं। इसका मतलब टॉस का किसी प्रकार से कोई भी प्रभाव दोनों ही टीमों पर नहीं पड़ने वाला है। दोस्तों, बात करें इस टूर्नामेंट में दोनों ही टीमों के स्कोर्स के बारे में तो PKC टीम ने दोस्तों सबसे पहले बात करते हैं 3 मुकाबले जीते हैं और एक मुकाबले में इन्हें हार मिली है। वहीं अगर बात करें VCC के बारे में तो 2 मुकाबले खेले हैं, एक मुकाबले में जीत और एक मुकाबले में इन्हें हार मिली है। और दोनों ही टीमों की यदि स्कोरिंग पर नजर करें तो PKC ने 101 रन पहले मुकाबले में बनाए हैं, दूसरे मुकाबले में 99 रन बनाए हैं। वहीं तीसरे मुकाबले में दोस्तों चेस करते हुए 72 और चौथे मुकाबले में चेस करते हुए छियासठ रन की छियासठ रन इन्होंने बनाए हैं। और दोस्तों हर मुकाबले में लगभग 5 से 6 विकेट इन्होंने गिराए हैं। वहीं अगर बात करें VCC के बारे में तो पहले मुकाबले में 86 रन बनाए हैं और दूसरे मुकाबले में 135 रन इन्होंने बनाए हैं। और विकेटों की बात करें तो लगभग 4 विकेट दोस्तों दोनों ही पारियों में गिरे हैं। तो ऐसे में अब हम कह सकते हैं कि आराम से हम टॉप 4 से लेकर 5 प्लेयरों को अपनी टीम में यहाँ पर शामिल करने वाले हैं। और दोनों ही टीमों के खासतौर पर बॉलर्स हमारे लिए आज इंपॉर्टेंट रहने वाले हैं। तो शुरुआत करते हैं अपन VCC के साथ में। दोस्तों VCC की प्लेइंग 11 पर आप अपन नज़र डालने वाले हैं। सबसे पहले बात करेंगे दोस्तों दोनों ही ओपनर्स के बारे में तो डेनियल एक्लस्टेन के साथ में दोस्तों मार्क सिम्पसन बैटिंग करने आते हैं। यदि बात करें पिछले मुकाबलों के बारे में तो पहले मुकाबले में 3 रन बनाए और 2 ओवर फेंकने के बाद कोई विकेट नहीं मिला है। वहीं दूसरे मुकाबले में 24 रन बनाए हैं दो ओवर फेंकने के बाद एक विकेट निकालकर टीम के लिए दिया है। यानी अच्छी बात यह है कि ओपन करने के साथ साथ दोस्तों दो ओवर ये आपको कंप्लीट कर कर देने वाले हैं और अभी तक एक विकेट भी टीम के लिए निकाल कर दे चुके हैं। वहीं अगर मार्क सिम्पसन के बारे में बात करें तो पहले मुकाबले में सत्ताईस, दूसरे मुकाबले में आठ रन बनाए हैं और दोनों ही मुकाबले में दो दो ओवर कंप्लीट किए हैं और तीन विकेट टीम के लिए निकाले हैं। अब यहाँ से देखें तो दोनों ही प्लेयर हमारे लिए इंपॉर्टेंट आज के मैच में भी रहने वाले हैं। अब बात करें अब्दुल्ला अकबर जान, नंबर तीन पर ये बल्लेबाजी करने आएंगे। दोस्तों पहले मुकाबले में पैंतीस और दूसरे मुकाबले में बत्तीस रन इनके बल्ले से निकले हैं और वहीं दोनों ही मुकाबले में दो दो ओवर कंप्लीट किए हैं और पाँच विकेट अभी तक टीम के लिए निकाल कर दिए हैं। यानी देखें बैटिंग और बॉलिंग दोनों ही डिपार्टमेंट में दोस्तों टॉप परफॉर्मेंस इन्होंने किया है। यानी निश्चित तौर पर हेड टू हेड टीमों में आप इन्हें कैप्टन और वाइस कैप्टन ट्राई कर सकते हैं। वहीं चौथे नंबर के बल्लेबाज जावेद जदरान के बारे में बात करेंगे तो पहले मुकाबले में दोस्तों जीरो पर ये आउट हुए हैं, दूसरे मुकाबले में बयालीस रन की पारी खेली है। अब देखें दोनों ही मुकाबले में दो दो ओवर कंप्लीट किए हैं और एक विकेट भी टीम के लिए निकाला है। दोस्तों अब यदि ओवरऑल देखा जाए तो ये चारों ही प्लेयर हमारे लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाते हैं। पाँचवें नंबर के बल्लेबाज जिसान आरिफ के बारे में बात करें दोस्तों पहले मुकाबले में टीम ने ड्रॉप किया लेकिन दूसरे मुकाबले में 19 रन की पारी खेली और इसके पहले भी 27 का एवरेज इन्होंने मेंटेन किया है, मतलब थोड़ा बहुत स्कोर ये आपको जरूर कर कर देने वाले हैं। अब छठवें नंबर से लेकर दोस्तों जो नीचे बल्लेबाजी करने आते हैं ये हमारे लिए खासतौर पर हेड टू हेड और स्मॉल लीगों में इंपॉर्टेंट प्लेयर नहीं रहते हैं, लेकिन ग्रैंड लीग में इंपॉर्टेंट प्लेयर हो जाते हैं क्योंकि यदि टॉप ऑर्डर फेल होता है तो दोस्तों यही बल्लेबाज हमें स्कोर कर कर देते हैं। तो नज़र डालते हैं छठवें नंबर से लेकर दोस्तों पहले मुकाबले में तेरह रन बनाए हैं, दूसरे मुकाबले में बल्लेबाजी अरसलन अरिफ की नहीं आई है। वहीं सातवें नंबर के बल्लेबाज दोस्तों नवीन विजय शेखरा के बारे में बात करें तो ये दोनों मुकाबलों में से एक मुकाबले में बैटिंग आई है, वहां पर एक रन बनाया है, लेकिन अच्छी बात यह है कि ये लगातार दो ओवर कंप्लीट कर रहे हैं और दोनों ही मुकाबलों में तीन विकेट अपनी टीम के लिए निकाल कर दिए हैं। यानी बॉलिंग के लिहाज से नवीन विजय शेखरा हमारे लिए इंपॉर्टेंट हो जाता है। वहीं अगर बात करें क्वेंटम नॉरिस के बारे में तो आप इनको ड्रॉप कर कर चलें, ना तो बॉलिंग कर रहे हैं और बैटिंग भी काफ़ी नीचे करने ये आते हैं। इसके अलावा बात करेंगे अली रहमानी के बारे में तो दोनों ही मुकाबलों में दोस्तों कोई परफॉर्मेंस नहीं है, पहले मुकाबले में तो इनको ड्रॉप भी किया गया है। इसके बाद दसवें नंबर के बल्लेबाज हिमांशु झा को दोस्तों आप ड्रॉप करें क्योंकि ना ये बॉलिंग करते हैं और ना ही बैटिंग कर रहे हैं। वहीं अगर बात करें मुनीब अंसारी के बारे में तो ये भी दोस्तों किसी काम के प्लेयर हमारे लिए नहीं है। अब देख सकते हैं शुरुआत के चार बल्ले, शुरुआत के जो चार दोस्तों प्लेयर हैं ये हमारे लिए इंपॉर्टेंट रहने वाले हैं और बॉलिंग के लिहाज से देखें तो पाँचवें नंबर के विजय शेखरा ये हमारे लिए इंपॉर्टेंट रहने वाले हैं। ये पांचों ही मिलकर हमारे लिए दस ओवर कंप्लीट कर कर देने वाले हैं। अब बात करेंगे दोस्तों बेंच स्ट्रेंथ के बारे में, यदि यहाँ से किसी प्रकार के प्लेयर की प्लेइंग इलेवन में एंट्री होती है तो इसकी जानकारी हम आपको TELEGRAM CHANNEL पर दे देंगे। अब बात करते हैं दोस्तों पाकिस्तान सीसी यानी PKC PKC टीम की प्लेइंग इलेवन के बारे में। सबसे पहले बात करेंगे नवीद शादिक हसन के बारे में, जो कि दोस्तों मोहम्मद कासिम के साथ में ओपन करने आते हैं। अब चार मुकाबले PKC टीम के हो चुके हैं, तो दोस्तों चारों मुकाबलों से हमें काफ़ी ज़्यादा एनालिसिस होने वाला है। बात करें तो चारों मुकाबलों में दोस्तों इनके बल्ले से रन नहीं निकले हैं, लेकिन पिछले मुकाबले में तेरह रन की पारी आई है। और बॉलिंग की बात करें तो लगभग एक ओवर ये आपको कंप्लीट कर कर देने वाले हैं और टूर्नामेंट में अभी तक तीन विकेट भी टीम के लिए निकाल कर दिए हैं। हालांकि ओपन कर रहे हैं, एक ओवर भी कर रहे हैं, तो उस हिसाब से इन्हें हम अपनी टीम में शामिल कर कर चल सकते हैं। इसके साथ दोस्तों ओपन करने आएंगे मोहम्मद कासिम, पहले मुकाबले में तेरह, दूसरे मुकाबले में इक्कीस, फिर दोस्तों बीस और इसके बाद छः रन की पारी आई है। यानी हर मुकाबले में लगभग ये स्कोर कर रहे हैं और पिछले मुकाबले में दो ओवर फेंके हैं और तीन विकेट भी टीम के लिए निकाल कर दिए हैं। यानी लगभग लगभग एक ओवर ये आपको जरूर फेंक कर देने वाले हैं। ऐसे में ये दोनों ही बल्लेबाज दोस्तों हमारी टीम में शामिल जरूर होना चाहिए। अब बात करेंगे सिकंदर हयात के बारे में। दोस्तों पहले मुकाबले में टीम ने इनको ड्रॉप किया, दूसरे मुकाबले में ग्यारह रन बनाए हैं, तीसरे मुकाबले में छः, इसके बाद दोस्तों आठ रन की पारी खेली है। शुरुआत के दोनों मुकाबलों में इन्होंने बॉलिंग नहीं की है, लेकिन पिछले मुकाबले में दो ओवर फेंकने के बाद दो विकेट टीम के लिए निकाले हैं। अच्छी बात यह है हमारे लिए कि नंबर तीन पर बैटिंग कर रहे हैं दोस्तों, ऐसे में बॉलिंग भी करते हैं तो हमारे लिए काफ़ी फ़ायदा ये दिलाने वाले हैं। अब बात करेंगे शदनान खान के बारे में, तो चौथे नंबर का ये प्लेयर है दोस्तों और आराम से आप इन्हें कैप्टन और वाइस कैप्टन ग्रैंड लीग में ट्राई कर सकते हैं, क्योंकि चौथे नंबर का प्लेयर है दोस्तों। शुरुआत में आप देख सकते हैं एक एक ओवर फेंका है, लेकिन तीसरे मुकाबले में दो ओवर फेंके हैं और चौथे मुकाबले में बॉलिंग नहीं की है। यानी आने वाले मैच में दोस्तों एक ओवर ये जरूर फेंकने वाले हैं। चौथे नंबर का बल्लेबाज है, अभी तक स्कोर नहीं किया है दोस्तों। पहले ही मुकाबले में बयालीस का स्कोर है, इसके अलावा तीनों मुकाबले में स्कोर नहीं है। यानी ग्रैंड लीग के लिहाज से देखें तो ये प्लेयर आपके लिए इंपॉर्टेंट रहने वाला है, क्योंकि डिफरेंट पिक का काम ये यहाँ से कर कर चल सकता है। अब बात करेंगे अदनान नासिरी के बारे में, तो दोनों मुकाबले पिछले इन, इनको ड्रॉप किए गए हैं। पाँचवें नंबर पर दोस्तों ये बल्लेबाजी करने आते हैं। अब इनके स्थान पर किसे खिलाया गया था तो उसके बारे में बात करते हैं। पाँचवें नंबर पर दोस्तों यहाँ पर खिलाया था अब्दुल रहीम रहीम जई को। तो इनके पुराने रिकॉर्ड्स पर नज़र डालें तो 18 के एवरेज से ये रन बनाते हैं और पिछले दोनों मुकाबलों में मात्र लास्ट मुकाबले में 14 रन की पारी खेली है। यानी देखा जाए तो किसी प्रकार से हमारे लिए इतना इंपॉर्टेंट प्लेयर ये नहीं रहने वाला है। तो छठवें नंबर के बल्लेबाज के बारे में बात करते हैं, अमर नईम दोस्तों विकेट कीपिंग कर रहे हैं, रन ज़्यादा नहीं है, लेकिन दोस्तों देखा जाए तो हम इन्हें अपनी टीम में शामिल इसलिए करने वाले हैं क्योंकि सामने वाली टीम का विकेट कीपर काफ़ी नीचे बैटिंग करने आता है। सातवें नंबर के बल्लेबाज के बारे में बात करें तो दोस्तों ये आपको दो ओवर कंप्लीट कर कर जरूर देने वाला है। सबसे अच्छी बात दोस्तों एक मुकाबले में उनचास रन भी ये बना चुके हैं, जो कि सातवें नंबर पर ही बैटिंग कर कर इन्होंने बनाए थे। यानी देखें तो बल्लेबाजी में तो हम ज़्यादा उम्मीद नहीं करते हैं क्योंकि काफ़ी नीचे बैटिंग कर रहे हैं, लेकिन बॉलिंग के लिहाज से देखें तो दो ओवर दोस्तों फेंक रहे हैं और ऐसे में तीन विकेट भी अपनी टीम के लिए निकाल कर इन्होंने दिए हैं।
दोस्तों गौरैया को किसी प्रकार से भी आप टीम में शामिल ना करें। अब बात करेंगे दोस्तों अजमल के बारे में, तो ये भी दो ओवर कंप्लीट कर रहे हैं और दोनों ही टीमों में एकमात्र लेफ्ट आर्म मीडियम पेस ये बॉलिंग करते हैं। दोनों ही टीमों में दोस्तों लेफ्ट आर्म बॉलर हैं, इसका मतलब विकेट निकालने में सक्षम है और पिछले मुकाबले में दो विकेट निकाल कर अपनी टीम के लिए भी इन्होंने दिए हैं। बाकी दोस्तों सबसे नीचे आते हैं और बात करते हैं सिनवारी के बारे में। शुरुआत के दो मुकाबलों में दो दो ओवर फेंके हैं, लेकिन लास्ट के दोनों मुकाबलों में एक एक ओवर फेंका है। अब ये प्लेयर थोड़ा रिस्की हमारे लिए, खासतौर पर हेड टू हेड और स्मॉल लीगों में रहने वाला है। दोस्तों यहाँ से बात करें तो नवे नंबर का बल्लेबाज जो कि उमर गुज्जर, पिछले मुकाबले में इनको प्लेइंग मिली थी, तो आप इनको ड्रॉप कर कर चल सकते हैं। दोस्तों एक डेमो टीम हमने आपके लिए बनाई है जो कि पिछली प्लेइंग इलेवन के हिसाब से रही है। यहाँ पर सिम्पसन पार्कर को हमने वाइस कैप्टन और दोस्तों अजहर अकबर बजान को हमने कैप्टन ट्राई किया है। वहीं पाँच बॉलर, दो ऑलराउंडर और तीन दोस्तों बल्लेबाजों के साथ हमने ये टीम तैयार की है। दोस्तों ऐसा नहीं है कि यहाँ पर ये पाँच ही बॉलर हैं। दोस्तों अकबर जो अकबर जान है दोस्तों ओपन टीम के लिए करते हैं। वहीं दोस्तों जे जादरान छठवें नंबर पर बल्लेबाजी करने आते हैं। वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक अवश्य करिएगा, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब जरूर करिएगा। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय, जय हिंद दोस्तों।